नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel GOLA JI JANKARI WALE पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आपका labour card बना हुआ है और वो आपका एक्सपायर हो गया है, मतलब जो उसकी renewal की डेट होती है वो निकल चुकी है, एक आध दो दिन में निकलने वाली है। तो आप लोग उसको renewal किस तरीके से कैसे करेंगे। अगर आपका जो labour card है वो एक्सपायर हो गया, क्योंकि हर साल जो होता है labour card renewal करवाना अनिवार्य होता है। जिन लोगों का तीन साल के लिए होता है वो तीन साल के बाद उनको renewal कराना अनिवार्य होता है। तो अगर आप लोगों का labour card बना हुआ है और आप लोगों का labour card एक्सपायर हो गया है, मतलब उसकी जो डेट है वो एक्सपायर हो गई है, renewal कराना है आपको, तो किस तरीके से कैसे renewal करेंगे वो तरीका मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। तो U P B O C W dot in, dot in की साइट पर आप लोगों को आना होगा। आएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है नवीनीकरण की स्थिति, इस वाले जो ऑप्शन है इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपनी पंजीकरण संख्या डालनी होगी, यहाँ कैप्चा डालना होगा और सर्च वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही सर्च वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ से स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आएंगे, आपको पंजीकरण संख्या दिखाई देगी, यहाँ पर कैप्चा डाला, सर्च किया था, नाम दिखाई देगा, जनपद दिखाई देगा, श्रमिक पंजीयन स्थिति सक्रिय दिखाई देगा, आयु दिखाई देगी। अब आप ये देख, देख सकते हैं जून दो हज़ार, वो तेईस जून 2021 को उनका labour card बना था और जून 22 जून 2022 को इनका एक्सपायर हो गया था। मतलब इनका जो कार्ड है वो काफी दिनों से जो है वो रिन्यू नहीं हुआ है। तो रिन्यू करने के लिए इनकी जो तिथि थी तेईस छः दो हज़ार बाईस थी रिन्यू करने की, लेकिन इनका जो कार्ड था वो रिन्यू नहीं था। अब आप लोगों को घर बैठे ही अपना कार्ड रिन्यू करना है तो यहाँ नवीनीकरण करने वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जब इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने फिर से इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आना होगा। यहाँ आप श्रमिक का नवीनीकरण की डिटेल देखेंगे, वो मोबाइल नंबर, बैंक खाता संख्या, आईएफएससी कोड, नवीनीकरण की अवधि चुने, कितने साल के लिए आप लोग जो ये labour card है वो रिन्यू करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप लोगों को चूज करना होगा। चूज करने के बाद नवीनीकरण, नवीनीकरण जमा करें। यहाँ पर मैंने आप, आपको चुनने, चुनने होंगे एक साल, दो साल, तीन साल, कितने साल के लिए आप लोग इसको renewal करना चाहते हैं वो यहाँ चूज कर लेंगे। चूज करने के बाद आप लोग नवीनीकरण जमा करें, इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे। जब आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देखेंगे इनका जो कार्ड जो है वो चार साल के, मतलब तीन साल के लिए मैंने किया था, तो यहाँ पर चार साल की जो इनकी फीस होगी वो कटेगी, क्योंकि एक साल जो है वो इनका ड्यू हो चुका है। तेईस छः दो हज़ार छब्बीस तक इनका जो कार्ड होगा वो रिन्यू हो जाएगा।
तो नवीनीकरण जमा करने वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जब इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे प्रोसेसिंग चलेगी, इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपके labour card पर जो मोबाइल नंबर लगा था, labour card से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी जाएगी, ओटीपी डालें, ओटीपी पुष्टि करके नवीनीकरण जमा करें, इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ से फीस पे के बहुत सारे ऑप्शन है, यहाँ पे देखें सौ रुपये फीस कट रही है, मतलब इनका जो लेबर चार्ज है उसकी जो है मतलब बीस रुपये सालाना फीस होती है एक साल की, लेकिन चार का बीस चौका अस्सी रुपये हो गया, पेनाल्टी के रूप में सौ रुपये टोटल कट रहा है। तो सबसे जो सिंपल तरीका रहेगा ये क्यूआर का रहेगा। क्यूआर पर क्लिक करेंगे, यूपीआई क्यूआर पर क्लिक करेंगे, जनरेट क्यूआर पर क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आप लोगों के सामने जो क्यूआर होगा वो बनकर आ जाएगा। इस क्यूआर को आप लोग किसी भी पे से, आप लोग जो भी यूपीआई ऐप चला रहे हैं उस यूपीआई ऐप से स्कैन कर लेंगे। स्कैन करने के बाद यहाँ से फीस जो होगी आप लोग अपने फ़ोन से पे कर देंगे। जब फीस से फ़ोन फ़ोन से फीस जो होगी वो पे हो जाएगी, तो फीस पे होने के बाद कुछ सेकंड का आप लोगों को वेट करना होगा। वेट करेंगे तो आप लोग देखेंगे इसकी जो साइट होगी ये अपने आप वापस फिर से पेज पर लेकर आ जाएगी। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ से प्रिंट का जो पेज होगा वो अपने आप खुल जाएगा। आप लोग इसको चाहें तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। ये रसीद जो है आप जो आपने फीस जमा की है उसकी रसीद की प्रिंट यहाँ से आप लोग जमा कर सकते हैं। इस तरीके का मैं इसको क्लोज करके दिखा रहा हूँ, कैंसिल करके। Thank you. यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन संख्या, पंजीयन शुल्क, भुगतान तिथि, भुगतान नंबर और thank you, transaction is successful. मतलब अब आप लोगों की जो फीस है वो जमा हो चुकी है। पच्चीस तीन पच्चीस दस दो हज़ार तेईस को दो बजकर बारह मिनट पर इसकी जो फीस है वो जमा हुई है। तो इस तरीके से सारी डिटेल आप लोगों को दिखाई देगी और आप लोग अपना labour card अगर renew करना चाहते हैं तो घर बैठे ही renew कर सकते हैं। और मैंने आपको इसमें तरीका पूरा बता दिया कि आप लोग renew किस तरीके से कैसे करेंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे फीस तो कट गई लेकिन हम चेक कैसे करेंगे। तो चेक करने के लिए आप लोगों को U P B O C W dot in की साइट पर दोबारा फिर से आना होगा। वहां पर आने के बाद आप लोग चेक करेंगे कि आपकी फीस कटी है या नहीं कटी है। तो आपकी फ़ीस जो है वो कट चुकी है। अब आपको चेक करना है तो U P B O C W dot in की साइट पर आप आएंगे। इस वाली साइट पर आने के बाद आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों के सामने दिखाई देगा। यहाँ से जब इंटरफेस इस तरीके का दिखाई देगा, यहाँ से इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद आप लोगों के सामने श्रमिक वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर पंजीयन की स्थिति, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। नवीनीकरण की स्थिति पर चेक नहीं करना है, आप लोगों को पंजीयन की स्थिति जो मैंने आपको बताया उस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना है। तो पंजीयन की स्थिति पर क्लिक करेंगे कि आप श्रमिक हैं तो हाँ पर टिक कर देंगे। हाँ पर टिक करने के बाद आप लोग आधार कार्ड से, आवेदन संख्या से, पंजीयन संख्या से जो भी डिटेल है वो भर देंगे, कैप्चा भर देंगे, सर्च पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे OTP have been sent to mobile, आपके मोबाइल पर फिर से ओटीपी आई होगी, वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालनी होगी। ओटीपी डालने के बाद आप लोगों को सर्च वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जब सर्च वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपकी जो सारी डिटेल होगी वो यहाँ पर खुलकर आ जाएगी।
सारी डिटेल जो खुलकर आएगी वो इस तरीके से खुलकर आएगी। आपका सारा जो डाटा होगा वो पूरा खुलकर आ जाएगा। आप लोग देखेंगे जितने भी labour card में आपके नाम जुड़े हुए होंगे वो सारे यहाँ पर इस तरीके से दिखाई दे जाएंगे। ये देखिए सारे नाम यहाँ पर इस तरीके से दिखाई देंगे, नाम, लिंग, आयु, श्रमिक का आधार कार्ड संख्या, अगर किसी श्रमिक का labour card भी बना हुआ है वो भी सारी डिटेल दिखाई देगी। इस तरीके से सारी दिखाई जाए। अब जो हम आप लोगों ने फीस जमा की थी, आप लोगों ने जो फीस काटी थी, renewal किया था, तो वो डिटेल यहाँ पर इस तरीके से ऐसे दिखाई देगी। आप देख सकते हैं 25/10/2023 को इसकी जो फीस है वो कटी है और इनका जो है 23/6/2026 तक जो labour card है वो renew हो चुका है। तो आप लोगों को मैंने इस वीडियो में बता दिया कि आप लोग अगर अपना घर बैठे ही labour card को renew, जो shramik card जिसको बोलते हैं, उसको अगर renew करना चाहते हैं घर बैठे, तो किस तरीके से कैसे आप लोग renew कर सकते हैं, वो मैंने आप लोगों को तरीका बता दिया। तो आप लोगों को अगर मेरे द्वारा बताया गया ये तरीका पसंद आया हो तो आप लोग वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबाना जरूर ना भूलना। और आप लोग कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों को मेरे द्वारा बताया गया ये तरीका कैसा लगा, और वीडियो को आप लोग शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।